Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपको सेल्फ क्लोजिंग मोक रिंग बनाना बताऊंगी। ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं, चेन, मोक रिंग और ये चेन, देखने में ये फ्लोटिंग रिंग जैसा भी लगता है, वो भी रिंग है, ये भी रिंग है, लेकिन ये सेल्फ क्लोजिंग मोक रिंग है। तो ये सारा पैटर्न मैं आपको बाद में बताऊंगी, सिखाऊंगी। सिर्फ हम पिंक वाला पोर्शन आज सीखेंगे, चेन, मोक रिंग और चेन। तो देखिए, इसके लिए ये जो पिंक वाला शटल है चेन के लिए, ये जो शटल है इसकी जगह आप बॉल थ्रेड भी डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास शटल में थ्रेड था तो इसको मैं बॉल थ्रेड की तरह ही यूज़ करूँगी। तो इसको मैं चेन वर्क के लिए फिंगर पे लपेट लेती हूँ। थोड़ा ज़्यादा लपेटेंगे क्योंकि चेन भी इसी से बनेगी। Mock ring means chain method से ही हमने रिंग बनाना है उसके लिए, फिर उसके बाद जो है आगे का पोर्शन। तो इसको मैं बॉल थ्रेड की तरह ही यूज़ करूँगी। आप बॉल थ्रेड भी यूज़ कर सकते हैं अगर सेकंड शटल नहीं यूज़ करना तो। तो देखिए, जो सेकंड वाला शटल है उसमें थ्रेड थोड़ा कम कर लूँगी, वाइंड कर लूँगी यानी कि शटल को थोड़ा सा। यहाँ पे मैं चेन बना रही हूँ टेन डबल स्टिचेस की। तो टेन डबल स्टिचेस की चेन बना लेंगे। आप ध्यान रखना सेल्फ क्लोजिंग मोक रिंग कैसे बनेगा। तो ये चेन बना ली। अब ये देखें, ये चेन के बाद हमने आगे सेल्फ क्लोजिंग मोक रिंग बनाना है। तो देखो इस तरीके से मैंने लूप छोड़ लिया फिंगर पे और आगे हम चेन के लिए, रिंग के लिए स्टिचेस ले रहे हैं। चेन मेथड से ही ले रहे हैं, eight double stitches, picot eight double stitches. तो इस तरीके से हमने ये लेना है। ये जो मैंने लूप नीचे छोड़ा है ये सीधा रहना चाहिए, ट्विस्ट नहीं होना चाहिए आपस में। तो ये देखो इस तरीके से, ये मैंने जब डिम्पल रिंग हार्ट रिंग बताया था उसमें भी इस तरीके से लूप छोड़ा था ना नीचे, बस उसी तरीके से इसको हमने छोड़ लिया है। और आगे हम चेन ही बना रहे हैं एक किस्म से। अभी तक हम चेन बना रहे हैं। जब हम इसको हम क्लोज़ करेंगे, इस लूप में से गुजारेंगे तो वो सेल्फ क्लोजिंग मोक रिंग बन, मोक रिंग बन जाएगा। तो ये देखो इस तरीके से हमने ये स्टिचेस ले लिए, eight double stitches, picot eight double stitches. अब ये जो लूप है ना, इसको हमने ट्विस्ट नहीं करना, सीधा कर लेना है इस तरीके से। और यहाँ से हमने शटल गुजार लेना है और इसको क्लोज़ कर देंगे। तो जो चेन है जब हम इसको क्लोज़ करेंगे ऑटोमेटिकली रिंग के शेप में आ जाएगी। तो ये हमारा self closing closing mock ring हो जाएगा। टाइट कर देंगे अच्छे से। और देखिए जो थ्रेड है अभी भी फिंगर पे रैप किया हुआ है मैंने, बाकी की चेन अब बना लेंगे। तो टेन डबल स्टिचेस की चेन थी। ये देखिए ये हमारा ब्यूटीफुली रिंग क्लोज हो गया है।
तो आगे मैं टेन डबल स्टिचेस लेके वो चेन कंप्लीट कर लेती हूँ। बस इतना सा लेसन था आज का, इससे ये आप ब्यूटीफुल जो है मोटिव बना सकते हैं। तो इसका फुल ट्यूटोरियल बाद में दूंगी मैं। तो ये देखो चेन भी टाइट कर ली है मैंने। तो इस तरीके से आप ये बना सकते हैं। कई जगह पे ये यूज़ होता है, वो आगे हम डिटेल में इसको जब लॉन्ग इसका पैटर्न बनाएंगे ना, अभी तो मैं सिर्फ आपको ये सेल्फ क्लोजिंग मोक रिंग बनाना बता रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से बन जाएगा, प्रैक्टिस करना। आई होप आपको समझ में आ गया है कि इस तरीके से भी हम रिंग बना सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. इसकी आप प्रैक्टिस करना।